नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपकार के क्लासिस में कल हम लोगों ने NCRT स्रीज क्लास 6 का इलेशन 1 देखा था और आज जोग्राफी में इलेशन 1 देखा ये हम लोग करेंगे हिस्ट्री का इलेशन 2 जो की है आरंबिक मानव की खोज ये स्रीज में आप लोग कई दोस्तों ने जो है काफी इसको सरहा है तो उसके लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद इसे आप कंटिन्यू देखें बागी सबी का PDF जो हम टेलिग्राम पर दे देंगे तो चलिए शुरू करते हैं अध्याय अपना आरंबिक मानव की खोज पहला प्रश्ण है कि निमलिकित पुरास्थलों में से किस अस्थान से मनुस्य के आखे टक खाद संग्राख होने का प्रमान नहीं मिला है मतलब लोग जो खाद का संग्राख करते थे ये चार जगह दियावा इनमें से किस अस्थान पर ऐसा मतलब लोग जो है शंग्राख खाद के शंग्राख होने का प्रमान नहीं मिला है ओप्शन देख लिजे आप भीम बेट का हुंसी, चिरांद, कुर्नूल गुफाएं तो ध्यान रखिए सही जबाब है आपका चिरांद कहता है कि भीम बेट का हुंसी और कुर्नूल की गुफाओं से मनुस्थ के आखे तक वो खाद संग्राख होने के प्रमान मिले हैं लोग जो है सिकारी थे और जो भोजन था उनका संग्राख करते थे इसका प्रमान हमें भीम बेट का से मिला है हुंसी से और कुर्नूल से मिला है और ये ध्यान रखिएगा भीम बेट का हुंसी कुर्नूल ये तिनों पुरा पाशानिक अस्थल है जबकि चिरांद जो है नव पाशानिक पुरा अस्थल है ये भी तिनों में आपको डिफरेंस ध्यान में रखना है चिरान जो है कौन सस्थल है नव पासानिक पुरास्थल आगे कहता है कि भीम बेट का नर्मदा नदी के किनारे तथा हुंसगी और कुर्णूल गुफाएं तुंग भद्रा नदी के किनारे इस्थित है तो सवाल आपसे पूछ सकता है दियान दखिएगा कि कुर्णूल गुफाएं किस नदी के किनारे इस्थित है तुंग भद्रा भीम बेट का जो है नर्मदा नदी के किनारे इस्थित है बीम बेटका जो है ये सेल चीत्रों के लिए भी काफी प्रशिद्ध है आगे देखते हैं क्या है कोश्चन देख लीजी कि निमलिकित पुरास्थलों में से कौन से नव पासानिक पुरास्थल है देखिए अच्छा कोश्चन टाइट कोश्चन है ये बेना डीप में गए आप इसको नहीं बना सकते गार ऐसे कोश्चन प्रस्ट नहीं है जो है एक्जाम में आ जाए तो ओप्चन देख लीजी मेहरगड बुर्ज होम महागड़ा कोल डिहवा दावजली हेडिंग कह रहा है कि इन में से कौन सा जो है अस्थल नव पासानिक पुरास्थल है देख लेते हैं तो एक दो तीन चार पाँच सभी अस्थल जो है नव पासानिक पुरास्थल है ध्यान रखिएगा कई सारे अस्थल हैं अभी हम लोगों ने उपर में देखा था कि चिरांद भी जो है नव पासानिक पुरास्थल है तो इन पांचों पुरास्थल के लावा आपको ध्यान में रखना है चिरांद मेहरगड कोल्डी होवा बुर्ज होम महागड़ा दावजली यह सभी जो है नव पासानिक अस्थल है बुर्ज होम से हमें गरत आवास मिला है गड़ा गर नेक्स्ट कुश्चन देखिए अच्छा कुश्चन है पुरा पासान कालीन जो पासान ओजार के निर्मान के संदर में निमलिखित कथन पर हमें विचार करना है मतलब पुरा पासान कालीन में जो है ओजार के बारे में क्या बाते हैं कहता है पत्थरों के इन उजार के बनाये जाने का अस्थान उद्योगस्थल फैक्टरी कहलाता था फैक्टरी साइट नेक्स्ट है कि पत्थर के इन उजारों के अंदिरमान में परियोग की जाने वाली तकनीक को दवाब सल्क तकनीक कहा जाता था प्रिसर फॉलकिंग ठीक है कौन सा कथन सही है यह देखना है तो देखते हैं इसका अंसर क्या होगा दोनों ही कथन जो है दोनों कथन सही है देखे अच्छा कुश्यन था कहता है कि पुरा पासान काल में पत्थर के ओजार बनाए जहां जाते थे उस अस्थान को उद्योग अस्थल कहते है यह काफी नॉर्मल सी बात है आगे कहता है कि पासान उपकर निर्माने तो दो तक्निकों का प्रियोग होता था ज्यान रखना है दोनों तक्निक पहला तक्निक क्या है देखे पहली तक्निक इसको पत्थर से पत्थर टकराना कहा जाता था इसमें एक पत्थर को हाथ में पकड़ कर दूसरे पत्थर से हतोडी की तरह चोट करके शल्क निकाले जाते थे इस तरह से उसको नुकिला जैसा बनाया जाता था दूसरा जो तकनीक है इसको दवाब सल्क तकनिक कहा जाता है इसमें क्रोड को एक स्थिर सतय पर टिका देते थे और इस क्रोड पर हड़ी या पत्थर रखकर उस पर हतोडी नुमा पत्थर से शल्क निकाले जाते थे तो हमें ध्यान में क्या रखना है कि पुरा पाशान काल में जो है औजार बनाने की दो तकनिक थी पत्थर से पत्थर टकराना दूसरा है दवाब शल्क तकनिक ठीक है नेक्ष कुश्चन देख लेते हैं कहता है निमलिकित में से राख के साक्ष किस पुरा पाशान इक अस्थल से विले हैं भीम बेटका की गुफाएं कुर्णूल गुफाएं कॉल्डिवा उन्सगी तो ध्यान रखना है राख का जो साक्ष है ये हमें मिला है कुर्णूल गुफा से अच्छा सवाल डिरेक्ट पूस सकता है साथ ये घटना चक्र में पूछा भी गया किसी एकजान में तो देख लिजेगा आप कहता है कुर्णूल गुफा से राख के अफसेस मिले हैं इससे स्पष्ट होता है कि पुरा पाशानिक लोग जो है आरंबिक लोग आग से परिचित थे बिल्कुल परिचित थे ठीक है चलिए अगला कुश्चन कहता है कि मद पाशान युग में जलवायू परिवर्तन से आए नए बदलावों के संदर में निमलिकित कत्नों पर विचार कीजिए देखिए अब अचानक अगर हम लोग इस तरह से प्रश्ण पढ़के अग्जाम में नहीं जाएंगे और ऐसा अगर प्रश्ण पूछ लिया जाएगा बीबीसी की बात करें तो दिमाग जो है जो आने जो आपको आता होगा वो भी आप भूल जाएंगे तो आप निश्चिंत रहें आने वाले समय में आपको इसी तरह की प्रश्ण जो हैं देखने के लिए मिलेंगे कहीं न कहीं 68 में चवर्दस्ट शिगनल दे दिया गया है हमें बात करना है कि मद्द पाशान युग में जलवायू परिवर्तन से आए बदलाव कहता है बदलावों से तापमान में विर्दी हुई और घांस के मैदान विक्षित होने लगे आगे कहता है इसी काल में मचली भोजन का महत्पुन स्रोध बनी पिर कहता है गेहू जो और धान जैसे अनाज प्राकरतिक रूप से उगने लगे थे कौन सा कथन शक्त है देखिए एक दो तीन उपर युक्त कहता है तीनों कथन सही है लगबग बारहजार वर्स पुर आए परियावर्णिय बदलाव के काल को मदपाशान यूग अथवा मेशो लित कहते हैं ध्यान रखीगा मेशो लित आगे कहता है कि इस युक में जलवाईू में आए बदलाव से जो ताफमान में वर्दी हुई उससे क्या हुआ कि घांस के मैदान बनने लगे और घांस शेतर बढ़ने से घांस खाने वाले जीब की संख्या में भी वर्दी हुई फिर कहता है कि मचली जो है इसी काल में भोजन का महत्पुन श्रोत भी बना आगे कहता है कि गेहुं जो वदान प्राकरतिय रूप से उगने लगे अतह लोगों ने इन्हें इकठा किया वो समय के साथ इन्हें खुद उब जाना सीख लिया नेक्श गुष्चिन दिखिए क्या है कहता है कि मानव सब्विता के आरंबिक काल प्रागहतिय काल को सुदानुसार्थी बहागों में बंटा गया है निमलिकित में कौन सा उन तिनों में नहीं आता है अर्थात प्राग एतियासिक काल के तीन भाग में इसको विवाजित किये गए हैं कौन उसमें नहीं है देख लिजे आप पुरा पाशान काल, मद्य पाशान काल, नव पाशान काल और महा पाशान काल तो ध्यान रखी गए महा पारशान काल जो है उससे सम्बंदित नहीं है मानद सब्यता के आरंबिक काल अर्थात प्रागैतियासि काल को तीन भागों में पुरा पारशान काल मद्य पारशानकाल और नव पारशानकाल में बाटा गया है ध्यान रखेगा महा पारशानकाल दक्षिन भारत में विसाल पारशान खंडों की बनी समाधियों से सम्बंदित है यह सवाल पूछा गया ध्यान रखेगा महा पारशानकाल दक्षिन भारत में विसाल पाशान खंडों की बनी समाधियों से सम्बंदित है नेक्स कुश्चन देखिए क्या है कहता है कि निमलिकित में कौन सा पुरास्थल प्रागैतिया से सैल चितरकला के लिए जाना जाता है तो अभी हम लोगोंने बात किया था कि सैल चितरकला के लिए भीम बेटका गुफा जो है ये काफी प्रसिद है ठीक है देखिए क्या कहता है भीम बेटका वरतमान में मद परदेश के रायसेंजिले में इस्थित है यहां से प्रागैतियासिक सैल चितरकला के कुछ सुन दरुधारन मिलते है भीम बेटका को प्राग एहतियासिक कालिन चित्रकला से संबंदित किया जाता है जबकि अजन्ता तथा बाग की सैल कृत गुफा जो चित्रकला है ये मौर काल के बाद की एहतियासिक कालिन है आगे कहता है अमरावती अपने स्तूपों के लिए प्रसिद्ध है जिसे शूंग कालिन या साथवान कालिन माना जाता है तो दो तिन बाते हमें ध्यान में रखनी है कि प्राग एहतियासिक काल मतलब जिसका लिपी अभी तक हम लोग पढ़ नहीं सके है नहीं मतलब उसका जो है वो लिखा हुआ भी नहीं है कुछ और एक हो गया आद हैसियासिक काल जिसमें लिपी है लेकिन उसको पढ़ नहीं पाए है जैसे हडपा फिर एक हैसियासिक तो प्राग एतियासिक काल का जो सैल चितर कला है ये हमें देखने के लिए मिलता है भीम बेटका में ठेक है भीम बेटका की गुफाएं जो है मद परदेंस के राइसें जिले में स्थित है ये भी ध्यान दखना है कि आजनता और बाग गुफा जो है ये मौरकाल से संबन्दित है सुची एक को सुची दो से मिलाना है बहुत टफ कुशन हो जाता है ये इसको हम लोग डिरेक्ट देखते है चलिए आगे देखते हैं इसका क्या जवाब कहता है पुरा पार्षान काल बीस लाख वर्स पुर्व से बारह हजार वर्स पुर्व के दोरान माना जाता है तो कोई चीज अगर आपको बिलकुल भी नहीं पता होती है तो उसको आप जरूर कहीं पर साइड में लिख लिया करें या आपको पीडियाफ टेलिग्राम पर मिल जाएगा तो वहाँ से भी आप इसको बराबर जो या तो आप बुक ले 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 या प्रिंट निकल वाले या जो इंपोर्टन लगता उसको आप कहीं सरफ में कॉपी में लिख लिजिए पुरा पाशान काल हम लोगों ने देखा बीस लाक वर्ष से बारह हजार वर्ष पुर्व मद पाशान का समय बारह हजार से लेकर के दस अजार वर्ष पुर्व उत्तर पाशान तथा अर्थात नव पाशान के सुरुवात लगवक दस अजार वर्ष पुर्वष होती है द्यान रखिएगा फिर कहता है महापाशान काल का संबन दक्षिन भारत के बड़े सिलाखंडों से बनी समाधियों से है इसका काल 500 इसापुर्व से 100 है इस्वी अर्थात 2500 इसापुर्व से 1900 वर्षपुर्व तक माना जाता है में हमें ध्यान में रखना है क्या पुरा पाशान काल 20 लाग से 12,000 तक फिर आजाना है मद्द पाशान में 12,000 से 10,000 तक नव पाशान की सुरवाद 10,000 से होती है तो ऐसे याद रखेगा आप 20 लाग से 12,000, 12,000 से 10,000, फिर 10,000 20 लाग से 12,000 पुरापाशान 12,000 से 10,000 मद्दपाशान और 9 पाशान 10,000 से स्टार्ट हो रहा है नेक्ष्ट कहता है कि निमलिखित परविचार कीजी पुरापाशान, मद्दपाशान, नवपाशान आगे क्या है देखते हैं इसका वपयुक्ट में से किन किन काल के ओजारों को माइक्रो लिथ अथवा लगू पाशान कहते थे तो दियान रखिएगा क्या कहता है लगबग 12,000 वर्स पुर्व से लेकर 10,000 वर्स पुर्व अर्थात मद्द की बात हो रही है, मद्दपाशान कि काल को मद्दपाशान काल कहा जाता है इसकाल के जो पत्थर के ओजार होते थे आम तोर पर बहुत छोटे होते थे और इन छोटे ओजारों को माइक्रो लिथ यानि लगू पाशान कहा जाता है तो ध्यान रखेगा माइक्र उलित या छोटे छोटे पत्थरों के उजार किस काल से सम्बंदित हैं मद्य पाशान काल से मद्य पाशान काल का टाइम पिरिड हमें याद रखना है 12,000 से लेकर के 10,000 पुरा पाशान का हमें याद रखना है 20,000,000 से 12,000 अन्नव पार्षान श्टार्ट हो जा रहा है अपना दस हजार से कहता है कि प्राय इन ओजार में हड़ी या लकडियों के मुठे लगे हसियां और आरी जैसे ओजार मिलती थी साथ साथ पुरा पार्षान युग वाले ओजार भी इस दोरान बनाए जाती रहे हैं लेकिन हमें ध्यान में क्या रखना है कि मद्य पार्षान जो की बारह हजार से दस हजार तक जिसका टाइम पिरियेड है इस समय अपत्थल के ओजार जो है काफी चोटे-चोटे होते थे उन्हें माइक्रोलित या लगू पार्षान कहा जाता था नेक्ष देखिए क्या है कि हुंसी के संदर में निमलिकित कत्नों पर विचार कीजिए कहता है उसगी से पुरा पार्षान यूग के कई जो हैं साक्ष प्राप्ट हुए हैं आगे कहता है यहां से प्राप्ट अधिकांस और जार बलुवा पत्थरों से बनाए जाते थे तो सही जवाब है ऑप्शन नमबर ए क्या कहता है देख लिजे कि कतन एक सही है फुषगी करनाटक में इस्थित पुरा पार्षान कालीन अस्थल है ध्यान दखेगा कहा है पर रिस्थ है करनाटक में और तुम्धरा नदी के किनारे यहां से प्राप्त कुछे पुरा अस्थलों से अलग-अलग कार्यम में परयोग के जाने वाले कई ओजार मिले हैं उनसकी करनाटक से ठीक है कहता है इसमें अधिकांस ओजार जो है यह चूना पत्थरों से बनाए जाते थे ना कि बलवा पत्थर से और कितना अच्छा कोش्षिन यह कितना डीप से पूछ रहा है इसमें जो और यार हमें देखने के लिए मिलता है वो चूना पत्थर का ना कि बलवा पत्थर का क्लियर है कि आगे देखे क्या कहता है बारत में सुत्रमुर्ग के साक्ष के संदर में निमलिखित कत्नों पर विचार कीजिए कहता है कि भारत में सुत्रमुर्ग के होने के प्राचिंतम प्रमान नव पार्षान युग से प्राप्थ हुए है अगला स्टेट्मेंट है कि आंदर प्रदिस के पटने नमक पुरास्तल से सुतुरमुर्ग के अंडे के अबसेस मिले है फिर कहता है कि प्राग हैतियासिक काल में सुतुरमुर्ग के अंडे के छिलके पर चितरंकन और इसके मन के बनाये जाने के परमान मिले है तो सुत्रमुर्ग के बारे में तीन स्टेटमेंट हमें मिला है कौन सा कह रहा है सही है केवल तीन सही है तीन में देख लीजे क्या है कि प्रागैतिया से काल के शुत्रमुर्ग के अंडे के छिलकों पर चितरांकन और इसके इनसे मन के बनाय जाने का प्रमान मिला है कहता है कि भारत में सुत्रुगर होने के प्राचिंतम प्रमान पुरा पाशान काल से प्राफ्थ हुआ है किस काल से पुरा पाशान काल से ठीक है ओप्शन में देखिया आपको नव पाशान दिया हुआ है तो ये गलत हो गया फिर कहता है ये अबसेश पटने नामक पुरास्थल जो महराष्ट में स्तितर वहाँ से मिला है अब देखिए कितना क्लोज कॉल है पटने यहाँ पर भी दिया है ठीक है लेकिन आंद्रपरदिश दिया है तो पटने कहाँ पर है भी या महराष्ट में फिर कहता है कि कतन तीन सही है इनके अंडों के छिलकों पर चितरांकन और इनसे मन के बनाने का परमान भी मिलता है इदम UPSC लेवल का दिया हुआ है कहता है कि हाली में 25,000 वर्स पुराने सुत्रमुर्ग के अंडे के सेल राजस्थान के बूंदी से पराप्त हुए ध्यान रखिएगा सुत्रमुर्ग के अंडे का सेल कहां से मिला है राजस्थान के बूंदी से तो ये हो गया अपना लेशन टू समाप्त इसके बाद अपना अध्यायत तीन है संग्रा से उत्पादन तक इसको गरेंगे फिर जल्दी हम लोग साइन्स के वी चैप्टर को भी स्टार्ट कर देंगे उमिद आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और मिलेंगे अगले लक्षर में तब तक के लिए जैहिन